हेलो दोस्तों, मैं आप सभी लोगों को स्वागत करता हूं Iconic Tecno का नया एपिसोड वीडियो में। इस वीडियो में आप लोग बात करने वाले हैं कुछ फंक्शंस की के बारे में। अगर आपके पास कीबोर्ड है तो आप लोग जानते होंगे फंक्शंस की ऊपर में जो एफ वन एफ टू लिखा रहता है वही फंक्शंस की होते हैं। तो आज हम लोग उस सारी मतलब बारह जो फंक्शंस की है उस सारी फंक्शंस की के बारे में हम लोग इस वीडियो में डिटेल में जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखते रहिएगा। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और अगर आपके पास कीबोर्ड नहीं है लेकिन आप कंप्यूटर में कीबोर्ड यूज़ कर रहे हैं तो मैं देखा मैं स्क्रीन पे आप लोगों को दिखा रहा हूँ कि कैसे आप लोग उस फंक्शंस की को ऑन कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं फंक्शंस की के एक एक करके। तो पहला जो फंक्शंस की होता है वो है एफ वन, जो कि बेसिकली हेल्प के लिए काम में आता है। आप गूगल में सर्च कर रहे हैं या फिर माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में काम कर रहे हैं, जहाँ पे भी आप काम कर रहे हैं वहाँ पे एफ वन प्रेस करेंगे तो आप लोगों को हेल्प, उसका जो हेल्प सेक्टर है वो खुल जाएगा। जैसे कि आप लोग देख सकते हैं, मैं गूगल में जब जाके एफ वन प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे मेरा गूगल का जो हेल्प सेक्टर खुला हो रहा है, या फिर आप लोग माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में जाके एफ वन प्रेस कर रहे हैं तो वहाँ पे भी उसका हेल्प सेक्टर खुला हो रहा है। तो दूसरे नंबर पे आते हैं तो जो है एफ टू, जिसका बेसिकली काम है रीनेम करना। कोई भी फाइल को अगर आप लोग रीनेम करना चाहते हैं तो उस जहाँ पे उसका नेम है उसके ऊपर डबल टैप करेंगे तो वो रीनेम हो जाएगा। लेकिन अगर उस फाइल को सिलेक्ट करके आप एफ टू प्रेस कर देंगे तो डबल क्लिक करने की ज़रूरत ही नहीं है, वो फाइल ऑटोमेटिकली रीनेम सेक्टर में आ जाएगा और वहाँ पे आप लोग उसका एक न्यू नाम दे सकते हैं। तीसरे में आता है जो कि सर्च के लिए यूज़ होता है, मतलब आप कहीं पर भी हो आप एफ थ्री मारेंगे तो वो सर्च होगा।
अरे कहना क्या चाहते हो?
जैसे कि गूगल में अगर आप लोग जाके एफ थ्री मार रहे हैं तो वहाँ पे सर्च जो सेक्टर है वो शॉर्टकट में एक छोटा सा सर्च सेक्टर खुला रहा है। या फिर आप फोल्डर में जाके एफ थ्री मारते हैं तो वहाँ पे भी सर्च सेक्टर खुला हो रहा है। चौथे नंबर पे जो आता है वो एफ फोर, लेकिन एफ फोर अकेला नहीं काम करता है, इसके लिए आप लोग को ऑल्ट दबाना पड़ेगा। ऑल्ट प्लस एफ फोर अगर आप लोग मारेंगे तो वो कोई भी एप्लीकेशन को बंद कर सकता है और आपकी कंप्यूटर को भी शट डाउन करा सकता है। तो आप लोग देख सकते हैं, आप लोग देख ही रहे हैं कि कैसे कंप्यूटर शट डाउन हो रहा है। यहाँ पे शट डाउन के ऑप्शन में जाके आप लोग उसको चेंज भी कर सकते हैं, रीसेट भी चाहे तो आप लोग कर सकते हैं।
F five F five basically refresh की काम करता है। आप कहीं पे जाके एफ फाइव मारेंगे तो वो पेज रिफ्रेश हो जाएगा, इसका और कोई काम नहीं है। एफ सिक्स जो कि यूआरएल जो है उसको सिलेक्ट करने के लिए बनाया गया है। मतलब एफ फाइव अगर आप लोग गूगल में जाके मारेंगे तो यू आर एल, तो वही सब कुछ आप लोग कॉपी कर सकते हैं या फिर आप उसको डिलीट करके वहाँ पे सर्च भी कर सकते हैं। एफ सेवन, एफ सेवन, इसका यूज़ एम एस वर्ड मतलब माइक्रोसॉफ्ट वर्ड, पावर पॉइंट या फिर एक्सेल, इन सभी जगहों में यूज़ होता है। ये बेसिकली आपकी जो वर्ड है, मतलब कोई आप वर्ड लिख चुके हैं तो उस वर्ड को ही चेक कर सकते हैं, मतलब स्पेलिंग चेक के काम में आता है।
I am Iconic Techno.
अगर आप लोग एफ सेवन मारेंगे तो स्पेलिंग चेक हो जाएगा। इसके बाद आता है एफ एट, जिसका दो काम है, एक है सेफ मोड और दूसरा है पूरा का पूरा एक, एक आर्टिकल अगर एम एस वर्ड में लिखा रहेगा तो उसको ऑल सिलेक्ट आप लोग एफ एट से कर सकते हैं। इसके बाद में आता है एफ नाइन, जिसका यूज़ माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में होता है और आउटलुक माइक्रोसॉफ्ट का उसमें यूज़ होता है। माइक्रोसॉफ्ट वर्ड में कोई भी डॉक्यूमेंट्स है उसको रिफ्रेश करने के काम आता है, और जो आउटलुक है उसमें कोई भी मेल को आप लोग सेंड या फिर रिसीव कर सकते हैं। एफ टेन जो कि मेनू बार एक्टिवेट होता है, मेनू बार आप लोग जानते हैं वहाँ पे बहुत सारा ऑप्शंस रहता है। गूगल में देखेंगे तो थ्री डॉट जो रहता है उसमें क्लिक करते हैं तो मेनू बार ओपन होता है, और अगर आप लोग एफ टेन प्रेस करेंगे तो मेनू बार ही खुला होगा, आपकी माउस की कोई ज़रूरत नहीं है। न, और एक काम है इसके, लेकिन इसके लिए आप लोगों को शिफ्ट प्लस एफ टेन दबाना पड़ेगा। तो जैसे कि आप लोग राइट क्लिक करते हैं तो उसकी वजह से जो रिज़ल्ट आता है वही सेम रिज़ल्ट आप लोग देख सकते हैं शिफ्ट प्लस एफ टेन मारेंगे तो। इसके बाद आता है एफ इलेवन, जो कि आप लोग के आप में से बहुत सारे लोगों ने यूज़ करते ही होंगे फुल स्क्रीन करने के लिए, जो कि आपकी फोकस मोड को दिखाता है कि आप गूगल में कोई काम कर रहे हैं और दूसरे कहीं पे भी आप लोग नहीं जाना चाहते हैं तो आप लोग एफ इलेवन मारेंगे तो वो जो गूगल का पेज है वो फुल स्क्रीन मोड पे चला जाएगा, वहाँ पे आप लोग सारे के सारे काम कर सकते हैं। फिर से एफ इलेवन मारेंगे तो आपकी फुल स्क्रीन मोड से डीएक्टिवेट हो जाएगा और आपकी बाकी जो सारे आ, मतलब ऐप्स है, ऐप्स वगैरह है वो सारी शो होना शुरू हो जाएगा। इसके बाद आता है एफ ट्वेल्व जो कि लास्ट है।
इसको एम एस वर्ड में यूज़ किया जाता है, M S Word, power point, इन सभी जगहों में यूज़ किया जाता है। तो आप काम क्या है, आप लोग जानते हैं आपकी एम एस वर्ड पावर पॉइंट में कोई भी चीज़ को सेव करने के लिए आपको लेफ्ट साइड में कॉर्नर में जाना पड़ता था, लेकिन अगर आप लोग एफ ट्वेल्व मारेंगे तो डायरेक्ट सेव हो जाएगा, कोई कॉर्नर की ज़रूरत नहीं, कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं। एफ ट्वेल्व मारेंगे वो सेव हो जाएगा। तो एफ ट्वेल्व से ही हमारा फंक्शंस जो कीज़ है उसका ड्यूटी ख़त्म होता है, क्योंकि इसके बाद कोई फंक्शंस की नहीं है। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिए ताकि उन लोगों को भी इन फंक्शंस की के बारे में इंफॉर्मेशन पता चले। अगर आप लोग चैनल में नए हैं तो चैनल को ज़रूर subscribe कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो पे, तब तक के लिए जय हिंद।